नमस्कार साथ ही हूं मैं प्रियंका गुपते इसे रध्यन पे आप सब करती हूं कैसे हैं आप सब लोग तो जिसे कि हम लोग जो अपने वन टॉपिक वन सौर कर एक सीरी चला रहे हैं ठीक है जिसमें आपके जो यूदिसी नेट पेपर वन में जो भी पूछे जाते हैं जहा प्लेशन में जाके यूदिए क्वस्ताब करों ओकि आपके लिक अपर करवाया हैं जिससे आपके कुसंन बन सकते हैं ठीक है तो सबसे पहले है कि दीच्छा पोर्टल एक free e-learning पोर्टल है अब इसमें क्या क्या चीजें हैं क्यों इसको बनाए गया है और को लोग इसमें जुड़के आसानी से अपनी जो लर्निंग है उसको और अच्छा कर सकते हैं ठीक है तो यहां पे देखते हैं हम लोग सबसे पहल भी आपको पता होने चाहिए digital infrastructure for knowledge sharing ठीक है तो में यह जो आपका दीच्छा एप बनाए गया है teachers के लिए बनाए गया इसके अलावा भी आप इसमें student भी अपने content देख सकते हैं इसमें अलग से आपकी qr code पे आधारी किताबें दी गई है ठीक है जैसे आप ncrt की books देखते हैं तो उन सब चीजों को भी इसमें include किया गया है इसके अलावा जैसे आपके और भी जो digital initiative चल लाए है ठीक है आपका FLN चल लाए है जिसको foundational literacy numeracy चल लाए है बच्चों के लिए बनाए गया है इसके अलावा आपके निस्टा के program चल लाए है निस्टा 1.0, 2.0, 3.0 ठीक है इसके आप ECC है आपका तो जितने भी जिस्टर platform पे सारी चीजें हैं LCIT के द्वारा या CVC के द्वारा या फिर आपके UGC नेट में इनके सब का प्रियोग होता है और exam में काफी question भी पूछे जाते हैं तो उस सबको ही दिख्षा पे आप देख सकते हैं क्योंकि ये सारे ही एक दूसरे से इस तरीके से combined है कि जैसे में बनाए गया है आपके teachers के लिए ठीक है अब teachers क्या है कि other teacher के साथ coordinate करके उनके classes देख सकते हैं lesson देख सकते हैं और वो क्या-क्या activity करवाते हैं ये सबके बारे में जान सकते हैं जिससे कि अपने classroom में भी वो सब चीजें प्रियोग करके अच्छे से अपने classroom को quality content या फिर अपने जो student है उनकी जो creativity thinking है उनको अच्छे से बढ़ा सकते हैं तो देख्चा में ये इसलिए platform बनाया गया है इसलिए इसका नाम भी रखा गया है digital infrastructure for knowledge sharing मतलब knowledge share कर सकते हैं आप और एक दूसरे को help कर सकते हैं ठीक हैं तो ये स्कू पाधान में राष्ट्रिय सैच्छिक अनुस्तंजान और परिक्चल परिसर्जो आपके NCRT है की एक पहल है ठीक है तो ये भी आपको याद रखना है कि किसकी एक पहल है NCRT की ठीक है भारत के माननी उपराश्टपती स्री M. वैंकिया नाइडू द्वारा 2017 में लॉंच किय गया था जो लगवक सभी राज्यों के अंतर सासीत प्रदेश और जितने भी आपके स्टेट है ठीक है सब में ही जो CBSC बोर्ड है उनमें ये ची लागू की गई है ठीक है आपर टीचर्स की ट्रेनिंग भी करवाय जाती है दीक्षा को सितंबर 2017 में तत्कालिन मानवी मानव संसादन विकास मंतरी स्वी प्रकास जावेटकर द्वारा जारी राष्टी शिचक मंच के लिए रणीती और द्रश्टिकोर पत्र के आधार पर विक्सित किया गया था ठीक है दीक्षा को प्योग देश पर के सिच्छार्तियों शिच्चकों द्वारा किया जा सकता है और वर्तवान में ये 36 भारतिये भासाओं का समर्थन करता है फिर्ट्यक राज के केंदर सासिर प्रदेश अपने तरीके से दीक्षा मंच का लाव उठाता है क्योंकि उसके पास सिच्चकों, सिच्चार्तियों, प्रिसासकों के लिए कारकरम डिजाइन करने और चलाने के मंच समाधानों का उप्योग करने की सुतंता और विकल्थ है अब यहां पर क्या है कि आप भारत की किसी भी स्टेट से हैं तो आप जैसे NBS है आपका KBS है तो उन सबके टीचर्स के क्लास्रूम में क्या एक्टिविटी करवाते हैं कैसे पढ़ा रहे हैं ठीके तो उन से उनकी देख सकते हैं ठीक है उनका e-content ले सकते हैं इसके वज़ वीडियो के माद्यम से यहां पर वर्शूल लैब भी आपकी प्रोवाइट करवाई जाए जहां पर आप टक्टिकल बगएरा सारा कुछ चीजे कर सकते हैं तो दीक्षा नीतियों उत्तरर सिक्षा पारिस्तिकी त जैसे सिच्छा वी विसेशक संगठन संस्थान सरकारी अस्वायत संस्थान जो आपके NGO बगएरा चलते हैं के लिए देश के लिए बड़े पैमाने पर सीखने के लक्षों को फ्राप करने के लिए साजा मंच में भाग लेना योगदान देना लाव उठाने का संभग बनात कोई भी चीज़ें यहां पर साजा की जाती है दीख्छा प्लेट्पॉम पर यहां से आप कुछ भी सीख सकते हैं ठीक है लिए लिखाय से रेलेटेड एंसी आयटी पार्ट कुस्तुकों को CC by NC ND के तहत लाइसेंस प्राप्त है और सभी संसादनों को CC by NC CA के तहत लाइसेंस राप्त है भारा सरकार की PME विद्या पहल के तहट जिसे आप निर्वल भारत के हिस्से के रूप में गोसित किया गया है दीख्छा को One Nation One Digital Platform गोसित किया गया है तो इसका में ठीम क्या रखे गया है One Nation One Digital Platform ठीक है तो यह भी आपसे एक्जाम में पूछी जाती है इसको आप स्टुडेंट कैसे इसको यूज कर सकते हैं तो सबसे पहले यहां पर एक चीज है राइजड टेक्स्ट बुक अभी यह क्या है जो आपका QR कोड दिया जाता है ठीक है अपने NCRT के अगर बुक्स देखिए तो उसमें देखा होगा एक QR कोड सा होता है उसको स्कैन करके आप वो चीज अपने मोबाइल पर भी देख सकते हैं ठीक है ठीक है ठीक है तो QR कोड के थूँ आपकी बुक्स आपके भी मोबाइल पर यह लैप्टॉप पर जैसे भी आप यूज करना जाते हैं वहाँ देख सकते हैं इसे क्या होगा कि आपको अलग से PDF डाउनलोड करने की जाती है इसके अलावा उनके अलग-अलग से मॉडूल दिये गए हैं अगर आपको कोई मॉडूल पढ़ना है उसके वारे जानतारी करनी है ठीक है और CVSC बगार जो आपकी KVS, NVS है Central Government से रिलेटेड कीज़े हैं CVSC Board के स्कूल से वहाँ पर यह सब टाइम टू टाइम ट्र प्रवाइड करवा सकें इसके बाद एक question bank अब यहाँ पर एड होता है तो इसके लिए question bank का प्राभधान भी रखा गया है आप किसी भी topic पर question solve कर सकते हैं अब देख सकते हैं कि आप खुद का self assessment भी कर सकते हैं ठीक है इसके content sourcing और यहाँ पर content source का भी पूरा system रखा गया है क्योंकि सारी जितने platform है teaching से related उन सबको ही इसमें include किया गया है जिससे कि आपको कहीं इदर उदर जाने की आवा सकता ना पड़े आप एक ही जगा पर सारा content ले पाएं ठीक है content authoring इसके अदर आपकी quizzes भी यहाँ पर करवा जाते है content consumptions ठीक है data tools and dashboard इसका chat box है अगर आपको देख सकते हैं ठीक है यहाँ पर यहाँ पर यह सारी चीजों को प्रापदा रखा गया एक collaboration मिलकी काम सकते हैं कि जैसे आप कहीं अलग स्कूल में teacher है मालो ठीक है आपको दूसरे स्कूल के teacher से कुछ बातशीत करनी है या फिर उनकी strategy आपको देखनी है आपनानी है तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं ठीक है इसके अलाबा है आपका सी क्यूब है सर्वे बगरा है लेंगेज ट्रांस यहाँ पर बहुत सारे लेंगेज में आपको content दिया जाएगा यहाँ पर आपने कोई लेंगेज के लिए कि प्राप्लम यहाँ पर नहीं रहेगी मेंटरिंग तो यह आप सारी चीजें देख सकते हैं यहाँ पर है दीक्षा एक ही प्लेटपॉम पर सारी चीजें बताएगे हैं यह एक open source है ठीक है जो भारत में निर्वेत और भारत के लिए बनाएगे जो इंटरनेट पैमाने की प्रोधोकियों को सामिल करती है सिच्चल और सीखने के लिए कई उप्योग मामलों समादनों को सक्षम बनाती है दीख्चा को Sunbird नामक MIT लाइसेंस प्राप्त open source तक्नीक का उप्योग करके बनाएगा है तो यह आप देख सकते हैं इसको किसकी तक्नीक का यूज़ करके बनाएगा है जो आपका है MIT और इसको Sunbird ठीक है इस तक्नीक का यूज़ करके इसको बनाएगा है सीखने और समाधानों के लिए एक डिश्टल बुनियादी धाचा है प्लेटफॉर्म और समाधानों की विकास के लिए building blocks के रूप में सौ से अधिक micro services प्रदान करता है तो मतलब यहां से आप बहुत सारी services यहां पे आपको दी आती हैं free अब यह है वन दीख्चा multiple centers and state program अब यहां पे आप लोग देश्टर एंड लीडर्शिप ट्रेनिग यहां पे होती हैं इसका लेशन प्लान और टीचर के टूल आप यहां पे देख सकते हैं क्या कि टीचर अपनी क्लास में पढ़ाने के लिए activity करवाते हैं कैसे उनको arrange करवाते हैं जिससे कैसे आप कोई local area के भी सामान को use करके class में करवा सकते हैं इसके explanation content practice and homework भी यहां पे है ठीक है question bank exam assessment है quiz है आप लोग देख सकते हैं कि यह पूरा एक ही platform बनाएगे जहां पे आपको सारी चीजे provide करवाईगी है ठीक है भारत के मानिय प्रधानमंती ने 29 जुलाई 2021 को national digital education architecture launch किया जो राज्यों के अंदुसासित प्रदेशों द्वारा संगी और अंतर संचालिक प्रणाय के विकास के लिए building block का काम करता है ठीक है दीच्छा के मुख निर्मारखंड में NDEAR के अधिकास निर्मारखंड सामिल है जिन्होंने NDEAR के कुछ सफल उपयोग को माबलों को सक्चम किया है मतलब अभी 2021 में क्योंकि 2017 में यह launch किया गया था 2021 में इसमें और भी चीज़ें include कर दीगें जिसे आप लोग यहां पर देख सकते हैं सक्रिये पार्ट कुस्तके हैं online पार्ट करम है आपका सामगरी सरलेखर सामगरी sourcing interactive quiz है question bank, chatbot, analytics और dashboard यह सारी चीज़ें और भी यहां पर include कर दीगें इसको मतलब और भी creative बना दिया गया है COVID-19 महावारी के समय मंच ने देश वर में सिच्छातिय और सिच्वो भी पहुंच में अभुदपूर ब्रदी का अभप किया है तो यह जब launch किया गया 2017 में जब COVID का time आया था तो इसका use बहुत अच्छी तरीके से देखा गया है ठीके बच्चे भी इसका use कर पाएं पैरेंट भी इसका use कर पाएं इसका teacher भी use कर पाएं इसलिए बैसे भी COVID के बाद आपको पता है online learning का काफी scope भी बढ़ गया है तो यह काफी कारगर सावित हुआ है ठीके सिच्छलों सीखने की प्रक्रियों में सायता के लिए डिश्टर सामगरी के लिए NCRT, CVC, राज्यों की विबिन सामगरियों आवसक्ताओं के विरुद विद्यादान के तहट, CSR के तहट, स्कूलों और सिच्छकों सामगरी, भागीदारी, गैर, सर्कारी, संगठा जो आपके एंग्योज बगरा, कॉपरेट द्वारा, विमेंस अंसादनों का सम्रद बंदार योगदान दिया गया था अब विशेस आवसक्ताओं बच्चे जो आपके दिव्यांग बच्चे होते हैं, उनके लिए भी इसमें अलग-अलग प्रादान रखा गया है, ठीके, कि सिच्छलों सीखने में सायता के लिए CWSN के लिए देख्चा पर बड़ी सख्या में आउडियो कुस्त के अवलेवल हैं, ठीके, इसके जो आपके सायन लेंगज होते हैं, उसमें भी यहाँ पर वीडियो वगएरा सब दी गई हैं, बारती सांकेति भासा वीडियो सब्द को सुफलक कराई गया है, ठीके, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर टीचर भी अपनी सारी जितनी भी च चीजें सीख सकते हैं, सिखा सकते हैं, बचल से कनेक्ट हो सकते हैं, टीचर कनेक्ट हो सकते हैं, इसके स्टुडेंट हैं, कोस्टन बैंक हैं, किताबें हैं, कंटेंट हैं, ठीके, वीडियो के माध्यम से, आडियो के माध्यम से, किसी बताल से, कुछ भी जो भी आपको सीख कर सकते हैं, ठीक है, एंसी आयटी, PME Vidhyad DTS टीवी चैनल एक से बारा तक, जो एक चछा एक चैनल के मात्यम से 24 गंटे आधार पर सामग्री वित्रित करता है, ठीक है, तो जो PME Vidhyad चैनल है, पता है, आपको DTS चैनल है, 32 उसमें DTS चैनल है, और ये चैनल क अच्छा बार करते हुए QR कोड के मात्यां से दीच्छा से जुड़ी होती है तो इसमें जो भी आपका पढ़ाया जाता है वह भी सारा कंटेंट दीच्छा पर अब लेवल करवाया जाता है सुसंक्ता को सच्छा मनाने के लिए प्रसाड़ा सामगरी दीच्छा पर भी उपलप्त कराई गई तो यहां पर पूरे ही भारत में बहुत सारे जगा पर दीच्छा के उपर काम भी हो रहा है स्कूल में इसको पूरा एक चीज और देख लेते हैं जैसे आप गूगल जब ओपन करेंगे ठीक है आपको सिंपल यहां पर दीच्छा टाइप करना है तो यह दीच्छा प्लेट जैसे आपका ओपन होके आएगा अब आप लोग देख सकते हैं आप एंसी आटी सीवेसी एनायोयस स्टेट की जो भी बोर्ड वगरा है और वह सब का भी कंटेंड यहां पर अबलेवल है ठीक है इसके अलावा भी अब यहां पर जिसे आप लोग अगर एंसी आटी पर क्लिक करेंगे यहां पर एक्स्पोर पर क्लिक करेंगे तो यह आप लोग यहां पर पूरे आपकी डिटेल फिल करनी होगी कि आप का नाम क्या है आप स्टूडेंट है यहां पर जैसे आप टीचर है एट टीचर है पैर करके इसके इस्टेट हम लोग फिल कर लेते हैं यहां पर कोई भी दिल्ली कर लेते हैं ठीक है डिस्टिक कौन सा है नियु दिल्ली इसके सम्मिट करेंगे यह open होके आ जाएगे आप लोग यहां देख सकते हैं कि distant textbook हैं तो यहां पर वीडियो बगरा भी यह सब दिखाए जाएगा जिसे यहां पर आप लोग तरीके से कैसे कैसे हैं आपका द्युक्ति हके दwarम वीडियो चाहिए तो यहां पर वीडियो पर खליक करके धिए आप जीज ही आप जीज आप वीडियो जो जिसे वीडियो जो ऑपन करेंगे आपसे वीडियो और आप जीजोों ओके सकते हैं student, parent, head, master अभी आपको option open करके दिखा हैं कैसे भी आप इसको यूज कर सकते हैं तो यह आपका थार दीख्चा एक topic था अगर इसे question बनता है UGC NET में भी तो अगर आपको class अच्छी लगी हो आप comment section बता सकते हैं इसके के अलावा कुछ improve करने की बात है तो आप वह भी बता सकते हैं और अगर आपको कोई अलग से topic पे चाहिए वीडियो UGC NET के purpose से तो आप वह भी कमेंट करके बता सकते हैं और इसे प्रकास अपना प्यार और सयोग बनाए रखें धन्यवाद